कुछ नवसकर प्रकास प्रम नियो टिक्नलोजी प्रोटाइन साज दिखने मैं के लिए के और एक डेमो इंपोर्ट डीटा इंपोर्ट के बाढ़े में जो हम लोग एक न्यूव सेट बनेगे उसके लिए सबसे पहले हम लोग के लिए को इस थिम को अक्टिबेट कर लेते हैं हो तो यहति क्टीन की स्टाट हो चुका है अगा जाए कि देख सकते हैं में सब इंस्ट्रोल औरूमें में यहीं थोड़ा टाइम लगेगा अब तो चैनल को सब्सक्राइब कर दिए वीडियो को लाइक किई कोमेंट किई कि अपने दोस्तों लोग संग अगर इस वीडियो में 50 लाइक्स कंप्लीट हो जाता है तो यह जो वेबसाइट प्रेमियम वेबसाइट इसका थीम में आप लोगों को फ्री में दे दूँगा जिसलिए इतना जाता से जाता हो सके स्क्राइब की ऐसे और शेयर भी किजिए वी इमेज होता है कि सबमिपूर होता है इसमें जिसका कोंटेंट है वह भी आटमेटिकली जो होता है जो वेबसाइट का प्रोटीम है वो प्रॉपर्ली सेट हो जाता है अगर आप नॉन टेक्निकल गाये हो तो अभी भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होका इस वेबसाइट को बनने में बहुत ही इजी वह में आप बना सकते हो तो अल्रेडी सेवेन इमेजेस इंपोर्ट हो चुका है तो यहां टूटल थर्टी टूइमेजेस है में भी यहां पर थोड़ा टाइम लग सकता है तो यह हो रहा है आपको चैनल पर नहीं है तो हम लोग ऐसा टेक्निलोजी रिलेटेड वीडियो हमें से लाते रहते हैं आपको अगर एंड्रोइड स्टूडियो में अगर इंट्रेस्ट है तो उसके सीरीज भी मैं ला चुका हूँ अलेडी आप चेक कर सकते हो और भी हम ल अल्मोस्ट इंपोर्ट हो चुका है 18 इमेज़ेस अ कि अ कि अ कि अ कि अ कि आपको आपसे कोई भी स्टेप नहीं नहीं हो इसलिए आपको पूरा स्टेप पर स्टेप ट्यूटोरिय लेए यह आप एक वेबसाइट को चार से पांच मिनिट में एजीली बना सकते हो खुद से इसके पर टेक्निकल नॉलेज के ज़रूरत नहीं है इसलिए मैं इसमें कुछ भी स्किप नहीं कर रहा हूं पूरा है ना में स्टार्टिंग से आप लोग उपको दिखला रहा हूं कैसे क एक फुद से बना सकते हो तो जैसे की देख सकते इंपोर्ट कंपलीट हो गया है हम लोग इसको क्रास कर देता है गवाध फूर चले जाने के बाद कर देते हैं अ उसके बाद निशी साइड में पे से इसको सेलेक करते हैं श्रूर्टिक पे सिलेक करते हैं उसका अब देख तो यह लोड होड़ा है यहां पर यह प्रिवेस्ट ली जो आसा दिखने में है उसके बाद हम लोग क्या करते हैं simply homey learning को सेलेक्ट कर देते हैं तो यह लोड हो रहा है चलिए अलमुस्ट होगी हम लोग इसको पब्लेस करते ते इसके बाद हम लोग simply website को खुलेंगे यह वेबसेट जैसे ही लोड हो गया तो इसको हम लोग फिर से रिलोड करते हैं में भी वेबसेट प्रिवियस वाल ही लोड हुआ ओकी जैसे कि लोड कि आप लोग देख सकता है कि website almost ready है आप इसको आप यूज कर सकते हो तो इस वीडियो में बस इतना ही हम लोग जाने की वेबसेट कैसे करके डेवलप किया जाते है बहुत इजी वेब तो वीडियो को लाइक कॉमेंट और सब्सक्राइब करना मत भूलेगा थैंक्स फॉर वाचिंग